दोस्तों, आचार्य चाणक्य एक महान ज्ञानी के साथ साथ एक अच्छे नीतिकार भी थे। उन्होंने अपने नीतियों में मनुष्य जीवन को सुखकर बनाने के लिए बहुत सी महत्वपूर्ण नीतियाँ बताई है। कम बोलना सबसे अच्छी बात मानी जाती है और ये एक सच्चे और सभ्य इंसान की पहचान होती है। इस दुनिया में कई तरह के लोग हैं जिसके सोचने का तरीका अलग अलग है। कुछ लोगों को कम बोलने वाले पसंद करते हैं तो कुछ लोग ज़्यादा बोलने वाले लोगों को पसंद करते हैं। अधिक बोलने वालों को तो कुछ भी नुकसान नहीं उठाना पड़ता, लेकिन कम बोलने वाले कभी कभी मुसीबत में पड़ जाते हैं। तो आइए जानते हैं कम बोलने वाले व्यक्ति को क्या क्या नुकसान उठाना पड़ता है। आचार्य चाणक्य ने कहा है, कोयल तब तक मौन रखकर दिनों को बिताती है जब तक कि उसकी बानी मधुर नहीं हो जाती। यह बानी सभी को आनंद देती है, अतः जब भी बोलो मधुर बोलो, कड़वा बोलने से चुप रहना ही बेहतर है। आचार्य चाणक्य ने बताया है कि कोयल पक्षी तब तक शांत रहती है जब तक कि उसके मुख से मधुर बानी न निकले। लेकिन दूसरी तरफ कौवा एक ऐसा पक्षी है जो कभी चुप नहीं रहता। उसकी वाणी मधुर न होने के बावजूद वह दूसरों को परेशान करने के लिए हमेशा काव काव करते रहता है। इसलिए तब तक शांत रहना चाहिए जब तक आपकी वाणी मधुर ना हो जाए। ऐसा करने से लोग आपको पसंद करेंगे और आपसे मित्रता करने, करने की कोशिश करेंगे। लेकिन दोस्तों, आचार्य चाणक्य कहते हैं ज़्यादा सीधा होना भी सही बात नहीं होता। किसी भी स्त्री या पुरुष को अधिक सीधा नहीं होना चाहिए। अगर आप वन में जाकर देखते हैं तो सीधे वृक्षों को काट दिया जाता है और टेढ़े मेढ़े वृक्षों को छोड़ दिया जाता है। इसलिए अगर आप कम बोलने वाले व्यक्ति हैं तो चाणक्य की कही हुई बातों पर अवश्य गौर करें। कम बोलने वाले व्यक्ति की लोग ज़्यादा से ज़्यादा खिल्ली उड़ाते हैं और खिल्ली उड़ाने वाले लोग वो होते हैं जो किसी काम के नहीं होते। कम बोलने वाला व्यक्ति बहस में नहीं पड़ना चाहता, इसलिए वो ऐसे दुष्ट लोगों को नज़रअंदाज कर देता है। लेकिन दुष्ट व्यक्ति कभी अपने आदत से बाज नहीं आता, वो आपको कभी परेशान करना नहीं छोड़ेगा। इसलिए ऐसे व्यक्ति को कड़वे शब्दों से बात करना चाहिए। कम बोलने वाला व्यक्ति अपने हक के लिए किसी से लड़ नहीं पाता, इसीलिए वो कभी-कभी अपना हक भी गंवा देता है। इसलिए ज़रूरी है हर जगह कम ना बोला जाए, जहाँ जैसी ज़रूरत है वहाँ ऐसी वैसा ही करने में भलाई है। अक्सर देखा गया है कि कम बोलने वाला व्यक्ति दूसरों से अपशब्द नहीं बात करता, जिसके चलते वह दूसरों की तो सुन लेता है लेकिन उसका जवाब नहीं दे पाता। कम बोलने वाले व्यक्ति को कोई भी कुछ भी कह देता है क्योंकि वह जानते हैं कि वह व्यक्ति जवाब में कुछ भी नहीं बोलेगा।
इसलिए ये ज़रूरी है कि हम इतना भी कम ना बोले कि सामने वाला हमें कुछ भी कहकर निकल जाए। कम बोलने वाला बहुत ही अच्छी बात, कम बोलना बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन जब इसकी ज़्यादती होने लगती है तब कम बोलने वाले इंसान खुद ही परेशान हो जाता है। इसलिए ज़रूरत है, इसलिए ज़रूरत के अनुसार हम खुद को बदलने, हमें खुद को बदलने में ही भलाई है। लेकिन जो लोग अपने हैं, जो आपसे प्रेम करते हैं, ऐसे लोगों के साथ कड़वे शब्दों में बात नहीं करनी चाहिए। अगर उनसे कोई गलती हो, कोई गलती होती है तो कोयल की तरह मौन रहकर सोच विचार करके ही बात करनी चाहिए, नहीं तो रिश्तों में दरार पड़ सकती है। तो दोस्तों, ये थे वो महत्वपूर्ण बातें जो कम बोलने वाले व्यक्ति के लिए आचार्य चाणक्य जी ने बताई है।